नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube channel bhakti gyan tyohar में स्वागत है। आज मैं आपको जितिया व्रत के पारण की कथा सुनाने जा रही हूँ। अगर आपको ये कथा पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में जीमूत वाहन भगवान की जय अवश्य लिखिए। साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक जरूर कीजिए, जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। अब सुनिए जितिया व्रत के पारण की ये कथा। किसी गांव में एक पति पत्नी रहते थे। उनका एक छोटा सा बेटा भी था। बेटे का नाम रवि था। वह लोग बहुत गरीब थे। वह व्यक्ति मजदूरी करके अपने परिवार का पेट पालता था। धीरे धीरे समय बीतता है और पांच साल हो जाते हैं। उनका बेटा पांच साल का हो जाता है, लेकिन तभी अचानक उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। अब सारी जिम्मेदारी रवि की मां पर आ जाती है। वह पति की मृत्यु के बाद बहुत दुखी रहने लगती है, क्योंकि वह बहुत गरीब थी। खाने के लिए भी कुछ भी नहीं था। वह सोच रही थी, अब मैं अपने बेटे का पालन पोषण कैसे करूं। फिर राजू की मां पास पड़ोस के लोगों के यहाँ काम करने जाने लगी। काम करने के बाद जो कुछ भी मिलता उसी से उन माँ बेटे का गुजारा चलता था। एक दिन की बात है, जितिया का त्योहार आने वाला था, तो रवि की माँ बहुत दुखी थी और अपने बेटे की चिंता में बैठी हुई थी। तभी उसकी पड़ोसन उसके घर आती है और रवि की माँ से कहती है, बहन, जितिया का त्योहार आने वाला है, तो तुम भी जितिया का व्रत रखना अपने बेटे की सलामती के लिए। तुम्हारा तो एक वही सहारा है, इसलिए वो ठीक रहे, उसकी लंबी उम्र हो, इसी कामना से तुम यह व्रत रखना। तब रवि की माँ ने कहा, हाँ बहन, मैं अपने बेटे की सलामती के लिए जितिया का व्रत जरूर रखूंगी। फिर नहाए खाए का दिन आया तो रवि की माँ ने सुबह जल्दी उठकर सारा काम किया और पूजा पाठ किया। फिर पड़ोसियों के यहाँ काम करने चली गई। वहां से उसे कुछ चावल की खुर्दी और चावल मिले। वो उन्हें लेकर घर आई और जल्दी से चावल बनाए। उनमें से कुछ चावल निकालकर रख दिए और कुछ माँ बेटे ने खा लिए। दूसरे दिन की माँ का निर्जला व्रत था तो वह काम पर नहीं गई, घर पर ही रही और नियम पूर्वक पूजा पाठ किया और जो चावल बचाकर रखे थे उन्हीं में से थोड़े से चावल अपने बेटे को खिला दिए।
फिर अगले दिन व्रत के पारण का दिन आया तो उसने पूजा पाठ किया और सोचा कि ये चावल रखे हैं, इन्हीं में से थोड़े से चावल खाकर मैं व्रत का पारण कर लूंगी, फिर पड़ोस में काम करने जाऊंगी, उससे जो मिलेगा तो आकर गरम गरम खाना बना लूंगी। उसने अपने बेटे से कहा, बेटा तुम जाकर बगीचे में खेलो, मैं अभी काम से लौटकर तुम्हारे लिए गरम गरम खाना बनाऊंगी। बेटा खेलने चला गया और उसने जो चावल निकाल कर रखे थे, बासी चावल, वो खाने लगी। बासी चावल खाने की वजह से जीमूत वाहन भगवान नाराज हो गए और उनके क्रोध के कारण बगीचे में खेल रहे रवि को एक नाग निगलने लगा। जैसे जैसे रवि की माँ चावल खा रही थी, वैसे वैसे रवि को नाग निगल रहा था। उसकी माँ ने जैसे ही पूरे चावल खत्म किए तो रवि को नाग ने निगल लिया। चावल खाकर वह काम करने चली गई। काम करके जो कुछ भी उसे मिला उसे लेकर अपने घर आई और उसने गरम-गरम खाना तैयार किया। खाना बनाने के बाद वह अपने बेटे को बुलाने बगीचे में गई, लेकिन उसे वहां उसका बेटा नहीं मिला। उसने आसपास देखा, बहुत ढूंढा। फिर वह अपने पास पड़ोसियों से पूछने लगी कि आपने मेरा बेटा देखा है? तो पड़ोसियों ने कहा, नहीं, हमने तुम्हारा बेटा नहीं देखा। अब तो उसे बहुत चिंता होने लगी और वह जोर-जोर से रोने लगी कि मैंने तो उसकी सलामती के लिए जितिया का व्रत रखा और ये सब क्या हो गया। उसे रोते देख जीतवाहन भगवान को उस पर दया आ गई और वो एक बूढ़ी माँ का भेष बनाकर माँ के पास आए और उससे पूछा, बेटी तुम क्यों रो रही हो? तब उसने बताया, माँ जी मेरा एक ही बेटा है, वही मेरा सहारा है। वो पता नहीं कहाँ चला गया, वो मिल ही नहीं रहा, जाने कहाँ चला गया मेरा बेटा। मैंने तो उसकी सलामती के लिए पहली बार जितिया का व्रत रखा, फिर भी ये सब हो गया, अब मैं क्या करूं? तब बूढ़ी माँ ने पूछा, बेटी तुमने व्रत के पारण के समय क्या खाया था? तब उसने कहा, माँ जी मैंने तो बासी चावल खाए थे। तब बूढ़ी माँ ने कहा कि तुमने यही गलती कर दी, jitiya vrat के पारण में कभी भी बासी खाना नहीं खाना चाहिए, गरम-गरम खाना बनाकर खाना चाहिए, इसी कारण यह सब हुआ है। तब रवि की माँ ने कहा, माँ जी, अब मैं क्या करूं? हे जीमूतवाहन भगवान, मुझसे भूल हो गई, मुझे क्षमा कर दो, मेरा बेटा मुझे वापस दे दो। भगवान को उस पर दया आ गई और बूढ़ी माँ ने बताया कि तुम अगले साल जितिया का व्रत रखना, नियम पूर्वक पूजा पाठ करना और गरम गरम ताजे भोजन बनाकर ही व्रत का पारण करना, तुम्हें तुम्हारा पुत्र जरूर मिल जाएगा। अब राजू की माँ अगले jitiya vrat का इंतजार करने लगी। धीरे धीरे समय बीतने लगा और एक साल पूरा हो गया। फिर जितिया का व्रत आया तो रवि की माँ ने जितिया का व्रत रखा और नियम पूर्वक जितिया व्रत की पूजा पाठ किया और पारण के दिन गरम गरम भोजन बनाया और व्रत का पारण किया। जैसे जैसे वो गरम गरम भोजन खा रही थी, वैसे वैसे नाग उसके बेटे को उगल रहा था। जब उसने पूरा भोजन खा लिया तो नाग ने उसके बेटे को उगल दिया। फिर खुद जीमूतवाहन भगवान उसके बेटे को उसके घर के बाहर छोड़ जाते हैं। फिर रवि अपनी माँ को आवाज लगाता है, माँ, माँ, कहाँ हो तुम? माँ जब आवाज सुनती है तो दौड़कर बाहर आती है और अपने बेटे को देखती है तो बहुत खुश होती है। फिर रवि अपनी माँ से पूछता है, माँ, आप मुझे बगीचे से लेने क्यों नहीं आई? मुझे बहुत भूख लगी थी। आपने तो कहा था कि खाना बनाने के बाद मैं तुम्हें लेने आऊंगी। मैं आपका इंतजार कर रहा था। तब माँ सोचती है कि ये सब जीमूतवाहन भगवान की ही कृपा है कि इसे कुछ याद नहीं है। ये सोच रहा है कि ये आज ही बगीचे में गया था। माँ जीमूतवाहन भगवान को बहुत बहुत धन्यवाद देती है और पास पड़ोस में जाकर सभी से कहती है कि कोई भी jitiya vrat के पारण के दिन बासी भोजन न करे, गरम गरम ताजी भोजन से ही व्रत का पारण करे और अपने बेटे के साथ खुशी खुशी रहने लगती है। जय हो जीमूतवाहन भगवान की। आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए। साथ ही मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। धन्यवाद।